नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। उत्तर प्रदेश की पार्टी अपना दल कमेरावादी और Apna Dal Sonelal, हालांकि ये पार्टी एक वक्त पर एक ही थी, लेकिन दो बहनों के बीच में ऐसा मनमुटाव हुआ कि इस पार्टी को दो धड़ों में बांट दिया गया। एक तरफ pallavi patel तो दूसरी तरफ anupriya patel. Pallavi patel का गठबंधन यानी कि अपना दल कमेरावादी का जो गठबंधन है वो समाजवादी पार्टी से है। Apna Dal Sonelal का जो गठबंधन है वो भारतीय जनता पार्टी से है। बात करें यहाँ पर anupriya patel जो कि Apna Dal Sonelal पार्टी को चला रही है, साथ ही साथ यहाँ पर तेरह विधायकों का समर्थन अनुप्रिया के पास है और भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन होने के साथ साथ वो केंद्रीय राज्य मंत्री भी है। यहाँ पर देखा यह गया था कि कुछ दिन पहले अखिलेश यादव से नाराज थी pallavi patel, तो लगातार यहाँ सियासी मायने ये निकले कि दोनों बहनें एक होकर चुनाव लड़ सकती हैं। लेकिन अब यहाँ पर बात की जाए anupriya patel की, बता दें anupriya patel ने भी इस बार लोकसभा के चुनावों में अपनी विधायकों को उठाने की मांग यहाँ पर की है। यानी कि जिस तरीके से बिहार में जीतन राम मांझी ने दो, अ, मंत्री यहाँ पर बनाने की बात करी है, ऐसे ही anupriya patel ने कहा है कि कम से कम दो मंत्रालय तो यहाँ पर उनको मिलने चाहिए और यहाँ उनके दो विधायकों को जगह जरूर मिलनी चाहिए। अब यहाँ पर anupriya patel की अगर मांग को नहीं माना जाता है, क्या यहाँ पर ये मान लेना चाहिए कि anupriya patel जल्द ही nda से गठबंधन तोड़ने में यहाँ पर कहीं ना कहीं कामयाब होती नजर आएगी? इसी तरीके से उत्तर प्रदेश में इस वक्त लगातार सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। बता दें कि उत्तर प्रदेश में, अ, योगी मंत्रिमंडल विस्तार का सबको इंतजार है, लेकिन इस मंत्रिमंडल का विस्तार है सबसे ज्यादा सुबह सपा के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर को। ओम प्रकाश राजभर काफी महीनों से इंतजार कर रहे हैं कि उनको यहाँ मंत्री बना दिया जाए। अभी तक तो वो मंत्री बनने का इंतजार कर रहे थे, लेकिन अब तो वो सीएम बनने की मांग कर रहे हैं। क्या उनके सीएम बनने करने की मांग से यहाँ पर सीएम योगी आदित्यनाथ की कुर्सी जो है उस पर खतरा मंडराता हुआ नजर आ सकता है? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में बताएं और देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।